Hello friends, बहुत बहुत स्वागत है आपका English Advantage यूट्यूब चैनल पर। फ्रेंड्स, इस वीडियो के थ्रू मैं मॉक टेस्ट सीरीज स्टार्ट कर रहा हूँ इंग्लिश सेक्शन के लिए, SSC CGL 2020 प्री एग्जाम के लिए। देखिए, CGL 2020 प्री का एग्जाम मार्च में होगा और उसमें इंग्लिश सेक्शन के 25 क्वेश्चन आएंगे और इस, इस मॉक टेस्ट सीरीज में मैं 25 क्वेश्चन नहीं लूंगा और मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस लूंगा। सेम इसी तरीके के क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे। हाईली इंपॉर्टेंट और हाईली एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस मैं इस मॉक टेस्ट सीरीज में लूंगा। इन 25 क्वेश्चंस को आपको एग्जाम की तरह 15 मिनट में करना है और जैसे ही क्वेश्चन आपके सामने आता है, इन क्वेश्चन को पहले खुद अटेम्प्ट करना है और उसके बाद आप वीडियो को आप अनपॉज आप कर दें और वहां पर मैं उस क्वेश्चन का आंसर भी आपको बताऊंगा और डिस्कशन भी करूंगा ताकि आपको सभी तरह के क्वेश्चंस का सही तरीके से एक एक्सपोजर मिल जाए और सीजीएल एग्जाम में आप ज़्यादा से ज़्यादा स्कोर कर सकें। ये सीरीज़ हिंदी और इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेजेस में रहेगी और दोनों को ही, दोनों ही वीडियो क्लासेस को मैं अलग-अलग प्लेलिस्ट में अपलोड करूंगा, तो पूरी प्लेलिस्ट आप देख सकते हैं। इन प्लेलिस्ट के लिंक्स मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दूंगा। और ये mock test series CGL, CPO, steno, CHSL और एमटीएस इन सभी एग्जाम्स के लिए हाईली इंपॉर्टेंट रहेगी। तो ये मॉक टेस्ट 1 है, ये हिंदी में है, इसका इंग्लिश सेक्शन भी आप देख सकते हैं अलग प्लेलिस्ट में, उसको भी, आ, मैं इसी चैनल पर अपलोड करूंगा। तो ये क्वेश्चन नंबर 1 है, आपके सामने है, स्पॉटिंग एरर का क्वेश्चन है। तो इस चाहे तो आप इस वीडियो को पॉज करें और इस क्वेश्चन को करें। देखिए, she had been told by many people that her shiny blonde hair and blue eyes made her stand up in a crowd. देखिए, इस क्वेश्चन का मतलब क्या है? इस क्वेश्चन का सिंपल सा मतलब ये है कि उसको बताया गया था, किसी लेडी की इसमें बात हो रही है, उसको बताया गया था कि उसके जो ब्लॉन्ड हेयर हैं, ब्लॉन्ड हेयर का मतलब होता है जैसे अंग्रेजों के जो बाल होते हैं हल्के पीले से और, अ, कलर्ड जो हेयर होते हैं, that is called blonde hair. तो उसके जो ब्लॉन्ड हेयर थे और उसकी जो ब्लू आईज थी, उसकी वजह से, उसकी वजह से वो भीड़ में अलग दिखाई देती थी। मेड हर स्टैंड अप। अब देखिए यहां पर दिया है मेड हर स्टैंड अप, ये मेड हर स्टैंड अप जो है ये होना चाहिए स्टैंड आउट, क्योंकि स्टैंड आउट का मतलब होता है अलग दिखना या अलग खड़े होना, किसी चीज से अलग अलग दिखना, तो उसको हम बोलते हैं स्टैंड आउट, उसको स्टैंड अप नहीं बोलते, स्टैंड आउट बोलते हैं। यहां पर आप एक चीज और ध्यान रखें, मेड के बाद जो वर्ब आती है ये बेयर इन्फिनेटिव में आती है, यहां पर इसमें टू का प्रयोग नहीं होगा। यदि आप टू का प्रयोग करते हैं तो ये, ये गलत माना जाएगा, यहां पर टू का प्रयोग इसमें नहीं होगा। और ये, ये पैसिव वॉइस है, she had been told by many people, उसको काफी सारे लोगों के द्वारा बताया गया था। तो क्वेश्चन नंबर 1 में आपका जो आंसर होगा वो होगा सी। ठीक है, इस तरीके से क्वेश्चंस को करना है। यह है क्वेश्चन नंबर 2 आपके सामने है।
इस वीडियो को पॉज करें और खुद अटेम्प्ट करें और उसके बाद इसका आंसर मैं बताऊंगा। चलिए आप देखते, आप देखते हैं इसका answer. Patrick reached into the pockets of his trouser. देखिए ट्राउजर क्या होता है, ट्राउजर पैंट होता है। तो trouser, pants, shorts, jeans, spectacles, goggles, इनको हम प्लूरल में बोलते हैं, इनको हम सिंगुलर में नहीं बोलते। इसलिए ट्राउजर के स्थान पर यहां पर होगा ट्राउजर्स, यानी बी इसमें गलती है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्ड आपके सामने है, thank God your family and you are safe. देखिए यहां पर, अ, प्रोनाउन का एक रूल लगेगा, second person, third person and first person. ये नॉर्मल सीक्वेंस रहता है, पहले सेकंड पर्सन आएगा, फिर थर्ड पर्सन आएगा, फिर फर्स्ट पर्सन आएगा। इसमें your family जो है ये थर्ड पर्सन है एंड you जो है सेकंड पर्सन है, यानी जो नॉर्मल सीक्वेंस है वो टू थ्री का होता है, लेकिन इसमें जो सीक्वेंस बन रहा है वो बन रहा है थ्री टू का। तो इसमें आपको बोलना चाहिए thank God you and your family is safe. यहां पर भी ये मिसप्रिंट हो सकता है, ये इज होगा, your family के साथ इज आएगा। ठीक है, तो यहां पर गलती क्या है, बी पार्ट में गलती है, your family and you के स्थान पर इसमें होगा you and your family, B इसमें गलत है। क्वेश्चन नंबर फोर आपके सामने है, the passengers were asked to carefully get down off the train. करिए इस क्वेश्चन को। देखिए पैसेंजर से बोला गया था कि उनको ट्रेन से उतरना है सावधानी के साथ, तो ट्रेन से या बस से उतरने को हम बोलते हैं get down from, get down from, off नहीं, get down from the train. ठीक है, सी इसमें, सी इसमें आपका सही आंसर होगा, सी इसमें गलत है। क्वेश्चन नंबर फाइव आपके सामने है, करिए इस क्वेश्चन को और बताइए इसका सही आंसर क्या होगा। आप वीडियो को पॉज कर सकते हैं। चलिए अब देखते हैं इसका answer. Unless you receive the money, money order you will not be able to pay your rent. ये कंडीशंस होती हैं, इंग्लिश में तीन कंडीशन होती हैं, तो ये ओपन कंडीशन का एक सेंटेंस है और इसमें दो पार्ट होते हैं। एक तो होता है कंडीशन वाला पार्ट, जैसे ये है कंडीशन वाला पार्ट, और एक होता है रिजल्ट वाला पार्ट। ये है रिजल्ट वाला पार्ट, ये है कंडीशन वाला पार्ट। कंडीशन वाला पार्ट if, unless, when, इससे स्टार्ट होता है, अनटिल, टिल ये आते हैं। और कंडीशन वाले पार्ट को हम हमेशा प्रेजेंट सिंपल टेंस में लिखते हैं, और जो दूसरा वाला जो पार्ट होता है जिसको हम रिजल्ट पार्ट बोलते हैं उसको हम विल या कैन के साथ लिख सकते हैं। तो इस हिसाब से यदि देखा जाए तो ये सेंटेंस आपका सही है और इसमें आपका आंसर होगा D, that is no error. Question number six आपके सामने है, we usually have the lunch at twelve. Usually क्या है, एडवर्ब ऑफ फ्रिक्वेंसी है। एडवर्ब ऑफ फ्रिक्वेंसी को हम वर्ब से पहले रखते हैं, तो वर्ब से पहले है यहाँ पर, लेकिन lunch, dinner and breakfast, lunch, dinner and breakfast, इससे पहले हम दा का प्रयोग नहीं करते। लेकिन हाँ, इससे पहले यदि कोई एडजेक्टिव आता है जैसे नाइस लंच, तो I had a nice lunch, इस तरीके से आप बोल सकते हैं, ए लगा सकते हैं। लेकिन इनसे पहले हम द का प्रयोग नहीं करते। बी इसमें आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर सेवन आपके सामने है, please tell to me the story. बहुत सिंपल क्वेश्चन है। से के बाद हम टू लगाते हैं, टेल के बाद हम टू नहीं लगाते। He told me the story, please tell me the story, to नहीं आएगा, इसमें आपका आंसर होगा बी। क्वेश्चन नंबर एट आपके सामने है, he is not as stronger as his brother. As और एज के बीच में एडजेक्टिव की सुपरलेटिव डिग्री नहीं आती, एडजेक्टिव की पॉजिटिव डिग्री आती है। एडजेक्टिव की पॉजिटिव डिग्री मतलब स्ट्रॉन्ग, कंपैरेटिव और सुपरलेटिव डिग्री नहीं आती, तो यहाँ पर होना चाहिए स्ट्रॉन्ग, इसका आंसर होगा बी। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ आपके सामने है, one of the girls in my class have a car. One of the के बाद, वन ऑफ द के बाद हम, हम प्लूरल नाउन लगाते हैं, वन ऑफ द के बाद हम प्लूरल नाउन लगाते हैं, लेकिन वन ऑफ द से रिलेटेड जो हेल्पिंग वर्ब होती है वो होती है सिंगुलर में। तो यहाँ पर इसमें आएगा one of the girls has a car, इसमें आपका आंसर होगा सी। ठीक है, क्वेश्चन नंबर टेन आपके सामने है, my scooter is being serviced. ये पैसिव वॉइस है, my scooter is being serviced, मेरे स्कूटर को सर्विस किया जा रहा है। So I am going to the office by walk. By क्या है? प्रपोजिशन है। बाय क्या है? प्रपोजिशन है। प्रपोजिशन के बाद हम आईएनजी फॉर्म लगाते हैं वर्ब की। तो या तो इसको आप वॉकिंग बोल, बोले यहाँ पर, या आप बोल सकते हैं I will go to my office on foot. On foot भी बोल सकते हैं, वॉकिंग भी यहाँ पर बोल सकते हैं। तो सी इसमें आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर इलेवन आपके सामने है, the slum children round a burning fire to keep themselves warm. देखिए ये रीडिंग, SSC के सभी एग्जाम्स को यदि आप क्रैक करना चाहते हैं पर्टिकुलरली टीयर टू को, तो रीडिंग बहुत जरूरी है। ये रीडिंग बेस्ड क्वेश्चन है, इसका कॉन्टेक्स्ट रीडिंग से आपको बहुत अच्छी तरह, अच्छी तरीके से समझ में आ सकता है। मतलब स्लम चिल्ड्रन है, ये यहाँ पर, ये यहाँ पर आग जल रही है और यहाँ पर ठंड के दिनों है, सर्दी के दिनों है, सर्दी के दिन है, और यहाँ पर ये स्लम चिल्ड्रन मतलब झुग्गी झोपड़ी में जो बच्चे रहते हैं वो आपस में बैठे हैं, आग ताप रहे हैं। ठीक है, तो वो जो कंडीशन होती है जिसमें पास पास में सारे लोग बैठे रहते हैं, एक दूसरे के, एक दूसरे के पैर और हाथ टच करते रहते हैं, ठीक है, उसको हम बोलते हैं हडल। हडल उसके लिए सही वर्ड है। जैसे क्रिकेट में भी आपने देखा होगा मैच, मैच स्टार्ट होने से पहले हडल करते हैं सारे लोग। ठीक है, तो यहाँ पर जो सही वर्ड होगा वो होगा हडल। यहाँ पर आपका सही आंसर होगा huddle. The slum children huddled round the burning fire to keep themselves warm. अपने आप को गर्म करने के लिए वो उन्होंने एक हडल बना लिया। अब यहाँ पर कुछ वर्ड्स मैंने इसलिए लिए दिए हैं ताकि ये वर्ड्स आपको एकदम से क्लियर हो जाए, क्योंकि ये कंफ्यूजिंग वर्ड्स हैं और मिलते जुलते सेम साउंडिंग वर्ड्स हैं। हडल का मतलब होता है to come close together in a group. Muddle का मतलब होता है confused state of mind, muddle. Cuddle का मतलब होता है किसी को पुचकारना या प्यार करना, जैसे हम किसी बच्चे को या छोटे जानवर को करते हैं, इसको हग या एम्ब्रेस भी बोल सकते हैं। कडल से ही एक वर्ड बनता है कडलसम, जिसका मतलब होता है प्यारा।
मेडल का मतलब होता है इंटरफियर, ठीक है, हस्तक्षेप करना, और हर्डल का मतलब होता है ऑब्स्टेकल्स। तो ये मिलते जुलते वर्ड्स हैं, हाईली इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं सभी ssc एग्जाम्स के लिए। क्वेश्चन नंबर 12 आपके सामने है, ये फिलर्स के क्वेश्चंस हैं। Polyester shirts are more than the cotton. Polyester shirt जो होती हैं वो कॉटन शर्ट्स की अपेक्षा ज़्यादा होती हैं, यानी यहाँ पर एडजेक्टिव चाहिए, क्योंकि शर्ट जो कि एक नाउन है उसको आप मॉडिफाई कर रहे हैं, उसकी आप विशेषता बता रहे हैं, इसीलिए यहाँ पर एडजेक्टिव चाहिए। तो यहाँ पर जो सही वर्ड आएगा वो होगा ड्यूरेबल, एडजेक्टिव ड्यूरेबल होगा, ठीक है। ड्यूरेबिलिटी नाउन है तो नाउन यहाँ पर नहीं आएगा, ड्यूरेशन भी नाउन है, नाउन यहाँ पर नहीं आएगा, ड्यूरेबली एडवर्ब है, लेकिन यहाँ पर आपको क्या चाहिए, यहाँ पर आपको एडजेक्टिव चाहिए। तो एडजेक्टिव सही क्या होगा, ड्यूरेबल, ड्यूरेबल, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 13 आपके सामने है, she was born rich parents. देखिए बॉर्न के बाद यहाँ पर आप दो चीजें लगा सकते हैं, एक ऑफ लगा सकते हैं, एक टू लगा सकते हैं। ऑफ लगाते हैं हम जनरल कंडीशन में, जब किसी व्यक्ति का नाम या उसके पेरेंट्स का नाम स्पेसिफाई नहीं है, स्पेसिफाई है तो हम, तो हम टू लगाते हैं। जैसे किसी व्यक्ति के बॉर्न होने की बात कर रहे हैं हम और उसका नाम वहाँ पर, वहाँ पर मेंशन है, पेरेंट्स का नाम मेंशन है, तो हम टू लगा सकते हैं। लेकिन जनरल कंडीशन में हम ऑफ लगाते हैं। तो यहाँ पर किसी पेरेंट्स का नाम या उसका नाम, आ, यहाँ पर मेंशन नहीं है, तो इसलिए यहाँ पर सही जो आंसर होगा वो होगा of. She was born of rich parents, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 14 हम देखते हैं, चिल्ड्रन शुड ओबे, चिल्ड्रन को ओबे करना चाहिए, किनको, पेरेंट्स किसके हैं जी, चिल्ड्रन के हैं, यानी यहाँ पर पजेसिव केस आपको चाहिए, क्योंकि पेरेंट्स जो है ये इन बच्चों के हैं, इनकी बात हो रही है यहाँ पर। तो पजेसिव केस कौन सा है इसमें, पजेसिव केस है देयर, ठीक है, their house, their books, their pens, तो देयर यहाँ पर आपका सही आंसर होगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 15 देखते हैं, the child has been missing, मतलब बच्चा खो गया है, कब से खो गया है, यस्टरडे। यस्टरडे क्या है, पॉइंट ऑफ टाइम, एक पर्टिकुलर पॉइंट है, कल मतलब एक पर्टिकुलर पॉइंट है, पॉइंट ऑफ टाइम है ये, पॉइंट ऑफ टाइम। और पॉइंट ऑफ टाइम के लिए हम दो चीजों का यूज करते हैं, या तो फ्रॉम या फिर सिंस। लेकिन सिंस का यूज हम तब करते हैं जब हम परफेक्ट टेंसेस की बात करते हैं। तो इसमें परफेक्ट टेंस की बात हो रही है, हैज बीन से हमें पता पड़ रहा है कि परफेक्ट टेंस है, इसलिए यहाँ पर सही आंसर होगा आपका सिंस। नॉन परफेक्ट टेंस जो होगा उसमें हम बोलते हैं फ्रॉम, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 16 आपके सामने है, I do not like sugar in my coffee. Sugar कैसी है, शुगर है अनकाउंटेबल, फ्यू होता है काउंटेबल, मैनी होता है काउंटेबल, मच और सम अनकाउंटेबल के लिए आते हैं। तो सम हम लगाते हैं अफर्मेटिव सेंटेंसेस में, इसलिए सम नहीं आएगा, इसलिए मच हम लगाते हैं निगेटिव सेंटेंसेस में। तो सही आंसर होगा इसमें much. I do not like much sugar in my coffee. The board results are any moment. Any moment का मतलब है कि किसी भी टाइम वो आ सकते हैं। सारे लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि किसी भी टाइम वो बोर्ड रिजल्ट आ सकते हैं। तो इज एम आर के बाद यहाँ पर थर्ड फॉर्म लगेगी, ये पैसिव वॉइस है एक्चुअली। दे आर एक्सपेक्टेड, उनको सारे लोग उम्मीद कर रहे हैं। एक्सपेक्टेड यहाँ पर सही वर्ड होगा। कंपाइल तो एक्चुअली जैसे बुक को कंपाइल करते हैं, नोट्स को कंपाइल करते हैं, उनको ऑर्डर में जमाते हैं, वो होता है कंपाइल। लॉन्च, जैसे रॉकेट्स को लॉन्च करते हैं। टेबुलेटेड, टेबल पर किसी चीज़ को रखना, जैसे बिल होता है पार्लियामेंट का, उसको हम टेबुलेट करते हैं। तो एक्सपेक्टेड यहाँ पर आपका आ, सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 18 आपके सामने है, there was no trace of fingerprints. Fingerprints का ट्रेस, फिंगरप्रिंट्स की निशानी, तो यहाँ पर सही जो आंसर होगा वो होगा आपका of. Whenever you in town, जब भी आप इस शहर में आओ तो please call me. Whenever you are in town please call me, यहां पर आपका आंसर होगा आर. क्वेश्चन नंबर 20 देखते हैं। He he several museum in Delhi, यहां पर सही आंसर होगा आपका विजिटेड, क्योंकि पास्ट सिंपल टेंस की इसमें बात हो रही है। He visited several museum in Delhi. ये है सिनोनिम्स। फ्यूरियस का मतलब क्या होता है? फ्यूरियस का मतलब होता है बहुत गुस्से में। फ्यूरियस एडजेक्टिव है ये, और इसका सिनोनिम होगा एंग्री। काम तो इसका एंटोनिम होगा। स्माइल मतलब मुस्कुराना, डेस्परेट मतलब बहुत ज्यादा बेसब्र होना। एंग्री इसका सही सिनोनिम होगा, काम इसका एंटोनिम होगा। मैनेज, मैनेज का सिनोनिम क्या होगा? मैनेज का सिनोनिम होगा कंट्रोल। मैनेज करना मतलब कंट्रोल करना, ठीक है। कन्वल्सन, कन्वल्सन ये एक मेडिकल टर्मिनोलॉजी है, मेडिकल में यूज होता है। जैसे जैसे किसी के हाथ हाथ पैर होते हैं वो खिंच जाते हैं, ठीक है, एकदम उसमें अकड़न सी आ जाती है, उसको फिट भी हम बोलते हैं, फिट, फिट्स आ गए, जैसे हम बोलते हैं ना किसी को फिट्स आ गए, तो फिट यहां पर सही आंसर होगा। कॉन्ट्रेप्शन एक नाउन होता है, कॉन्ट्रेप्शन का एक, एक ऐसी मशीन होती है जो ऑकवर्ड है या ओल्ड फैशनड है, उसको हम बोलते हैं कॉन्ट्रेप्शन। सीज का मतलब होता है रोकना, सीज लेस का मतलब होता है कंटिन्यूअस। यहां पर आपको एंटोनिम बताने हैं जेस्ट। जेस्ट का मतलब होता है उत्साह, उत्साह और उमंग के साथ किसी काम को करना। गस्टो इसका सिनोनिम है। जील का मतलब भी उत्साह होता है, यानी ये दोनों इसके सिनोनिम हैं, गस्टो। लेकिन यहां पर एंटोनिम होगा इसका डिस इंक्लिनेशन, मतलब किसी चीज में इंटरेस्ट नहीं लेना, जबकि जेस्ट का मतलब होता है किसी चीज में बहुत ज्यादा इंटरेस्ट लेना।
बर्थ का मतलब, बर्थ का मतलब पैदा होना और लाइफ, डेथ का मतलब मरना। डेथ इसका सही आंसर होगा एंटोनिम। तो इस तरीके से मैंने यहाँ पर 25 क्वेश्चन ये दिए हैं। आई होप आपको ये पसंद आया होगा। CGL, CPO, steno, MTS, CHL सभी एग्जाम्स के लिए मॉक टेस्ट सीरीज मैं चला रहा हूँ। ये सीरीज हिंदी और इंग्लिश लैंग्वेज दोनों में ही रहेगी। दोनों को मैं अलग प्लेलिस्ट में अपलोड करूंगा, तो पूरी प्लेलिस्ट आप देख सकते हैं। यहाँ से आपकी प्री की SSC CGL प्री की पूरी तैयारी हो जाएगी। लेकिन यदि आप 90% स्कोर करना चाहते हैं SSC CGL tier 1, tier 2 and tier 3 में, तो उसके लिए आप मेरी, आ, मेरी, आ, पेड क्लासेस आप ज्वाइन कर सकते हैं। एग्जामिनी डॉट इन इस वेबसाइट पर आपको जाना है, एग्जामिनी डॉट इन, ठीक है। यहाँ पर आप मेरी पेड क्लासेस भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो इस सेशन में इतना ही। अब मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो क्लास में। Thank you.